खाना कोशामपी को मिली बड़ी सपलता दरसल आरोपी के साथ पांच और लोग चोड़ी करने की नियत से आये थे जिसके बाद खेतों की रखवाली करने वाले युवक ने उनसे पूछताच की तो आरोपियों ने उसे बूरी तरह पीट कर कपड़े से उसके हाथ पेर को बांद कर युवक की हत्या कर दी ती जिसके बाद ब्रतक के घर में घुसकर मारपीट कर गहने रुपए और की पैट वोबाइल श्रीन कर वो ले गए वही पुलिस ने एक आरोपिया को गिरफतार कर लिया है बाकि चुआर अभी फरार है आपको बता दे पुलिस दिक्ष कर रहा था उसकी लाटी डंडों से चोड़ पहुचा करके हत्या की गए थी इस संब्ध में टीमें गठित की गई और इसमें हमारे पांच लोग प्रकास में जिसमें एक अभ्युत्व विरफतार किया गया है पूरा घटना क्रम यह है कि यह एक चोरों का गैंग है जो चोर पांच लगाई और उनको टोका टाकी किया इसलिए इन्होंने उसकी पिटाई कर दिया और एक पेड़ से बांध भी दिया था